मुझे आश्चर्य है कि Saurabh Bharadwaj जी जो स्वयं एक वकील हैं, वो ऐसी बात कर रहे हैं जिससे संवैधानिक प्रावधानों और कानून की अज्ञानता झलकती है। देखिए, 11 मई 2023 को जब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने, ऑनरेबल Supreme Court ने ये जजमेंट पास करी, तो इसके पैराग्राफ 164 एफ में ही ये बात कही गई है कि जो भी एग्जीक्यूटिव पावर्स दिल्ली सरकार के पास हैं वो Parliament के बनाए गए किसी भी कानून के अधीन होंगी। इसका मतलब है कानून बनाने की स्वतंत्रता और प्रधानता Parliament के पास है।